नमस्कार दोस्तों beauty and carling channel में आप सभीका स्वागत है आज हम मरवा plant पे बात करते हैं मरवा जो plant है बहुत ही easy to grow plant है बहुत ही hardy plant है दोस्तों यह जो plant है यह तुलसी plant की family से बिलोग करता है तुलसी plant कीوج़ प्लाट मेंमेंear इस्मेल होती है इस plant की medicine value भी बहुत है इस plant से बहुत सी medicines बनती है और यह जो plant है इसकी medicine mostly पेट से संबंदि जो भी problems होती है डाइजेसिन से संबंदि जो भी problems होती है उसके लिए ज़्यादा बनाया जाती है और यह जो प्लांट है आपके घर से मक्ही मचरों को भी दूर रखता है क्योंकि इसकी स्ट्रॉंग स्मेल होती है उसे मक्ही मचर भी दूर रहते हैं बात करते हैं इसकी केर और प्रफिकेशन की तो यह जो प्लांट है इसको आप सनलाइट में रख सकते हैं और इसको आप गमले में भी ग्रोव कर सकते हैं और जमीन में भी ग्रोव कर सकते हैं जमीन में तो इसकी ग्रोथ बहुत ही फास्ट होती है और बीज बनते रहते हैं बीज जमीन में गीरते रहते हैं और न्यू न्यू जो प्लांट से वो निकलते रहते हैं इस प्लांट को साब। में अगर इसने साब करो पाईते हैं तो अगर उसने का ससे नहीं सब्सक्राइब करने को सब्सक्राइब होची अरड़ा मतलुत ओम सluence जाए Oliver , जाने सब्सक्राइब interactionгляब और इसकी जो flower होते हैं आप उनको brown नहीं होने दीजे because अगर flowers brown होंगे तो इसमें seeds बढने start हो जाएंगे और seeds बढने से plant अपनी growth एकदम slow कर देता है तो ये दो तरीके हैं जिसे आप अपने plant को bushy बना सकते हैं watering की बात करते हैं तो इसको watering पसंद है बट इसमें over watering मत कीजिए जब मिटी की उपर की layer आपको dry लगे तभी आप इसमें watering कीजिए वरना आपका ये plant over watering से खराब हो जाएगा मैंने एक चोटे से पोर्ट में दो दो प्लांट लगा रखे थे लेकिन और watering की वज़े से मेरे दोनों ही plant खराब हो गए थे एक तो मुझे remove करना पड़ा और एक को मैंने सारा ही प्रून कर दिया था यह दिखी यहां तक यहां तक इसको मैंने प्रून कर दिया था अब इसकी थोड़ी सी केर की जिसके जिसे से plant फीड से growth हो गया है देखिये यह सारी branches है ना इसकी सब branches new growth है इसकी इतना हाड़ी प्लांट है बट आप इसको और वाटरिंग ना कीजिए और वाटरिंग से ही प्लांट खराब हो जाता है और इस पे इंफेक्शन तो नहीं लगता है लेकिन कभी कभाई इस पे ब्लैक स्पॉर्स पर दिखते हैं तो उसके लिए आप क्या कीजिए आप पानी से प्रै प्लांट में कोई भी प्रब्लम नहीं आती है मैंने तो अब तक इस प्लांट में और कोई प्रब्लम देखी भी नहीं है इतना easy to grow प्लांट है इतना hardy plant है और जो गार्ड़नर लवर है जो न्यू है जो न्यू गार्ड़नर से उनके लिए तरी प्लांट बहुत ही अच्छ या फिर कोई भी लिक्विट फटिलाइजर आप इसको दे सकते हैं कैमिकल फटिलाइजर ना दे तो अच्छा रहेगा विकाज इतना ही दियान रखना है और आपका प्लांट बहुत ही अच्छे से चल जायेगा इसकी खुश्पु बहुत ही अच्छी होती है और इसकी ग्रोथ सर्दी और गर्मी दोनों टाइम में ही रहती है रुकती नहीं है इसकी ग्रोथ आप देख सकते हैं अभी जन्वरी चल रहा है इतनी सर्दी का टाइम है तो भी आप देखे इसमें फ्लावरिंग हो रही है और इसमें ग्रोथ अच्छी हो रही है तो I hope दोस्तों आपको यह मेरा वीडियो पसंद आया है अगर पसंद आया तो इसे लाइक कीजिए शेयर कीजिए और मेरे चनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिए